Hello students, welcome to the Gurukul. आप सबने I hope AWS की एडमिट कार्ड डाउनलोड कर ली होगी। ऑलरेडी आपको आपके सेंटर पता लग गए होंगे और आप रेडी हो चुके होंगे, मेंटली प्रिपेयर हो गए होंगे अपने एग्जामिनेशन के लिए। आपका uh, जो रिवीजन है उसी की सीरीज़ में मैंने सेट वन दिया था, कराया था आपको साइंस का, GENERAL SCIENCE का। यहाँ पे GENERAL SCIENCE का सेट टू है जिसको हम करेंगे। आपने ऑलरेडी तैयारी कर रखी है, ये आपका एज अ रिवीजन आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो है ना रिपीटेड हैं, कई सारे एग्जामिनेशन जो टीजीटी साइंस के हैं वहाँ से हैं क्वेश्चन, और यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन जो पीआरटी का जो पेपर है आपका पेपर वन, वहाँ पर जो आपके क्वेश्चन होंगे वहाँ भी GENERAL SCIENCE का पेपर भी रहेगा, और जो टीजीटी साइंस है वहाँ भी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों से आपका पेपर बनता है। तो ये दोनों ही के लिए ही, जो टीजीटी साइंस है उनके लिए भी और पीआरटी के लिए भी, दोनों के लिए ये सेशन इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हमारे पहले क्वेश्चन की शुरुआत कर लेते हैं। पहला सवाल है, ampere is a unit of measurement. So ampere क्या मापने की इकाई होती है? तो एम्पियर से आप क्या मापते हैं? तो एम्पियर जो होती है हमारा आंसर सी, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट मापने की यूनिट है, जिसे एम्पियर से आ, कोई भी इलेक्ट्रिक करंट होता है उसे हम एम्पियर में मेज़र करते हैं, उसे मापते हैं। Question number two, how the air bubble behaves inside the water. So पानी के अंदर हवा का बुलबुला किस तरह का बर्ताव करता है? तो जो आ, आपको पता है बुलबुला कैसा होता है, ऊपर की तरफ उठा हुआ होता है, तो इससे आप समझ रहे हो किस तरह का बिहेव करेगा वो। जो बबल्स होते हैं, जो एयर बबल्स होते हैं पानी के अंदर, वो किस तरह का बिहेव करते हैं? प्लेन मिरर का, कॉन्केव लेंस का, कॉन्वेक्स लेंस का या फिर प्लेन लेंस का। तो आपका जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर आप देखते हैं कैसा होता है, ये कॉन्केव स्ट्रक्चर होता है। तो ये कॉन्केव लेंस की तरह बिहेव करता है। लेंस इसलिए क्योंकि जो नीचे का सरफेस है वहाँ भी बबल्स के पैक होते हैं और इसलिए वो यहाँ पर लेंस होगा, मिरर तो नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि मिरर हमने पढ़ा है कि मिरर क्या होता है, एक साइड से ग्लेज्ड होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, which of the following is a scalar quantity. इनमें से कौन सी है जो स्केलर क्वांटिटी है या फिर अदिश राशि है? मोमेंटम, एनर्जी, टॉर्क या फिर ये सभी। तो पहले बता दूं आपको, आ, जितनी भी चीज़ें होती है, जितनी भी क्वांटिटीज़ होती है वो दो तरह की होती है, एक होती है वेक्टर और दूसरी होती है स्केलर। तो वेक्टर जो होती है जिसमें कि उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है, बट स्केलर क्वांटिटी जो होती है उसमें आ, उसमें डायरेक्शन नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। तो यहाँ पर जो होता है आप देखेंगे कि जो हमारा मोमेंटम होता है, मोमेंटम में डायरेक्शन भी होती है और उसका मैग्नीट्यूड भी होता है। तो वो तो वेक्टर क्वांटिटी है, वो स्केलर क्वांटिटी नहीं है। तो हमारा ऑप्शन ए और ऑप्शन डी दोनों ही निकल जाता है। अब आ जाती है एनर्जी और टॉर्क। तो टॉर्क भी एक वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि इसका भी मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों ही होता है, लेकिन एनर्जी जो होती है उसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। तो हमारा जो राइट ऑप्शन है यहाँ पर जो स्केलर क्वांटिटी है कौन है, तो एनर्जी हमारी स्केलर क्वांटिटी है।
क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाते हैं। Which of the following is not a vector quantity. इसमें से कौन सी है जो वेक्टर क्वांटिटी नहीं है? तो वेक्टर क्वांटिटी जिसमें कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है, हमने अभी अभी जाना। तो इसमें से कौन सी सदिश राशि नहीं है, मतलब जो वेक्टर नहीं है, जैसे मास, वेलोसिटी, मोमेंटम और एंगुलर वेलोसिटी। तो आपको पता है कि जो अभी अभी मैंने बताया कि मोमेंटम के बारे में बता दिया कि ये वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि इसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। और वेलोसिटी जो होती है वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। एंगुलर वेलोसिटी उसमें भी मास, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों ही पता होता है, बट मास जो होता है, द्रव्यमान किसी वस्तु का, वो एक वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, वो एक स्केलर क्वांटिटी है। तो हमारा जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा mass, option, option A. Question number five है यूनिट ऑफ विस्कोसिटी, यानी कि श्यानता की इकाई कौन सी है। विस्कोसिटी आपको पता होगा विस्कोसिटी क्या होती है, जो सरफेस होता है लिक्विड का। सो विस्कोसिटी आपको पता है कि विस्कोसिटी जो एक होती है प्रॉपर्टी होती है लिक्विड की, जो काउज करती है it to deform, यानी कि एक एक्सटर्नल स्ट्रेस या फिर स्ट्रेस जो होता है या फिर शियर स्ट्रेस जिसकी वजह से जो लिक्विड होती है उसकी एबिलिटी होती है, रेसिस्ट होती है, कंसिस्टेंसी, वो किस तरह से फ्लो होता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि वाटर जो होता है उसकी वो पतला होता है तो उसकी विस्कोसिटी कम होती है वेजिटेबल ऑयल से, क्योंकि वेजिटेबल ऑयल थिक होता है वाटर से। सो, किसी भी जो फ्लूइड है या फिर फ्रिक्शनल फोर्स जो होती है जो अपोज करती है relative motion between two layers of gases, that is called viscous force भी उसे कहा जाता है। तो विस्कोसिटी I hope आपको पता होगा, आप समझ चुके होंगे। सो विस्कोसिटी जनरली क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट में ऑब्जर्व किया जाता है, गैसेस, लिक्विड और सॉलिड किस तीनों में हो सकता है। जो डिफॉर्म होता है वो वापस से मतलब रिफॉर्मेशन जो उसका होता है उस समय वो उससे डिफाइन होता है कि उसकी विस्कोसिटी क्या है। जैसे कि जो लिक्विड थिन या फिर थिकनेस जो होती है लिक्विड के, जैसे कि आ, अगर आप मिल्क और कर्ड में कंपेयर करेंगे तो कर्ड की विस्कोसिटी, इस मिल्क की विस्कोसिटी क्या होती है, पतला होता है वो, और कर्ड जो होता है वो उससे थिक होता है। तो विस्कोसिटी डिपेंड करती है थिकनेस ऑफ द लिक्विड की। सो यहाँ पर क्या है, विस्कोसिटी, यूनिट ऑफ विस्कोसिटी किसकी इकाई की यूनिट क्या है, तो जो इसकी यूनिट होती है वो होती है पॉइज। क्वेश्चन नंबर सिक्स है which one of the following is a vector quantity, इनमें से कौन सी वेक्टर क्वांटिटी है। तो आ, आपको पता है एनर्जी, प्रेशर, वर्क ये तीनों ही स्केलर क्वांटिटी है। तो जो वेक्टर क्वांटिटी है इसमें से वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है। हमने प्रीवियसली अपने क्वेश्चन में भी अभी डिस्कस किया है।
Question number seven, unit of luminous intensity यानी कि ज्योति की तीव्रता का जो यूनिट है, मात्रक है, वो क्या है? तो यूनिट ऑफ ल्यूमिनस इंटेंसिटी उसका, उसके, उससे जो मेजर करते हैं वो कैंडेला उसकी यूनिट होती है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी की जो मात्रक है, यूनिट है, वो है candela. What is measured from cusec? Cusec जो है किसकी यूनिट है, किससे क्यूसेक से क्या मापा जाता है? तो क्यूसेक जो होता है उससे मापा जाता है, हम, हमें पता है कि फ्लो ऑफ वाटर मतलब जल की जो बहाव है उसे क्यूसेक में मापा जाता है। तो आपको पता होगा जो वाटरफॉल होते हैं या फिर जो डैम बनाया जाता है वहाँ पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है क्यूसेक, क्योंकि इससे मेजरमेंट की जाती है फ्लो ऑफ वाटर कितनी है, वाटर का जो बहाव है वो कितना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, what type of current is received from dynamo. Dynamo से किस तरह का इलेक्ट्रिक करंट प्राप्त होता है? तो डायनामो एक, आपको पता है कि डायनामो क्या होता है। डायनामो एक, तो डायनेमो जो है उसका, उसकी उत्पत्ति हुई है एक ग्रीक वर्ड से जिसका नाम है डायनामिस। सो डायनामिस का मतलब होता है पावर या फिर जिसे शक्ति बोलते हैं। और जो ओरिजिनली इलेक्ट्रिक जनरेटर जो है ये डायनेमो उसका दूसरा नाम है, यानी कि छोटा इलेक्ट्रिक जनरेटर जो जिससे क्या होता है कि रोशनी पैदा की जाती है। जैसे कि आपने देखा होगा कि साइकिल के व्हील्स में हब हब में बनाया जाता है और वो हब जो होता है वो डायनेमो कहलाता है। और हमेशा ये कैसा करता है, ये अल्टरनेटिंग करंट जो होते हैं ना, इस तरह के ये इक्विपमेंट होते हैं। तो किस तरह की धारा इसमें प्रवाहित, तो ये डायरेक्ट करंट, ये क्या करता है, करंट का फ्लो यहाँ पर जनरेटर, जनरेटर और डायनेमो एक डिवाइस होता है जो कन्वर्ट करता है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो ये होता है हमेशा डायरेक्ट करंट पे वर्क करता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, in which unit can we measure food energy. So food energy यानी कि खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में मापते हैं? तो खाद्य एनर्जी यानी कि फूड एनर्जी को हम मापते हैं कैलोरी में। आपने पता, सुना भी होगा कि आपने कितनी कैलोरी का डाइट खाया है। तो कैलोरी जो होती है वो फूड एनर्जी की यूनिट है। फूड एनर्जी को हम कैलकुलेट करते हैं कैलोरी में। हमने, हम पढ़ते भी हैं, सुनते भी हैं कि कैलोरी इंटेक हमारा कितना है और बॉडी को कितनी न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, कितनी कैलोरी की ज़रूरत है, हमें उसी हिसाब से खाना खाना चाहिए। Which material rods are often use to make electromagnets, यानी कि विद्युत चुंबक बनाने के लिए प्रायः किस प्रकार के छड़ का प्रयोग किया जाता है? तो इलेक्ट्रिक मैग्नेट बनाने के लिए हमेशा जो होता है ना मैलेबल आयरन यानी कि नरम लोहे का इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बनाने के लिए।
Which are the two important parts of human beings in which magnetic field must be generated? So मानव के दो महत्वपूर्ण भाग कौन हैं जिनमें चुंबकीय क्षेत्र का उत्पन्न होना अनिवार्य है? तो ऐसे दो इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, हार्ट और ब्रेन। तो ये दो इंपॉर्टेंट पार्ट है जहाँ पर क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड जो है जनरेट होती है और बहुत ही ज़रूरी है यहाँ पे जनरेट होना। Question number thirteen, a person with myopia has glasses. तो जो, अ, ऐसे, ऐसा कोई पर्सन जिसे मायोपिया है, यानी कि जिसे निकट दृष्टि दोष है, ऐसे कुछ, ऐसे व्यक्ति को चश्मे में कौन सा लेंस उनके लगा होता है? Cylindrical lens, convex lens, concave lens या फिर नन ऑफ these. तो जो पर्सन होते हैं जि-, जिन्हें निकट दृष्टि दोष होता है, उन, उनके जो लेंसेज होते हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं कॉनकेव लेंसेज, यानी कि उन्हें, अ, निकट दृष्टि दोष वाले को निकट का ची-, अ, नज़दीक की चीज़ें दिखती है पर दूर की नहीं दिखती। तो ऐसे में उन्हें, अ, कॉनकेव लेंस का इस्तेमाल किया जाता है जो कि फोकस जो होता है उसको बढ़ा देता है और उनसे वो चीज़ें दिखने लग जाती है। The device of generating electric current is called. तो ऐसे डिवाइस विद्युत, अ, ऐसी डिवाइस, ऐसी युक्ति जिससे विद्युत धारा उत्पन्न की जाती है उसे क्या कहा जाता है? तो आपको पता है कि जो, अ, विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? जनरेटर का इस्तेमाल करते हैं। तो generator is a device, uh, of generating electric current. Question number fifteen है, mirror used in solar cooker. Solar cooker में किस तरह के मिरर का इस्तेमाल किया जाता है? प्लेन मिरर का, कॉनकेव मिरर का, कॉन्वेक्स मिरर का या फिर प्लेन लेंस का? तो आपको पता है कि जो सोलर कुकर जो होते हैं उसमें कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि जो, अ, जो सोलर से, जो सन से जो रिफ्लेक्शंस होती है उसको, अ, वो बढ़ा देता है और एक फो-, उसका फोकस बनाता है, जिससे कि खाना जल्दी से पक जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, a person with long sighted has glasses. जो दीर्घ दृष्टि वाले व्यक्ति होते हैं उनके चश्मे में कौन सा लेंस लगा होता है? तो अभी अब हमने पढ़ा जो निकट दृष्टि वाले होते हैं उनमें कॉनकेव होता है और जो दीर्घ दृष्टि वाले हैं उनमें कॉन्वेक्स लेंस का वो इस्तेमाल करते हैं, उनके चश्मे में कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग किया जाता है। Refractive index of diamond is, यानी हीरे का अपवर्तनांक क्या है? तो हीरे का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो 2.42 होता है और ये क्वेश्चन कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। अ, जनरली सबका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स याद करना, अ, पॉसिबल नहीं है, लेकिन ही डायमंड का कई बार पूछा जा चुका है। तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको याद रखना है 2.42 होता है डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स।
Doctor use to check the nose, ear, throat etcetera of the patient. So रोगियों के कान, गले आदि की जांच के लिए डॉक्टर प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? प्लेन मिरर का, कॉनकेव मिरर का, कॉन्वेक्स मिरर का या फिर प्लेन लेंस का। तो डॉक्टर ऐसी चीज़ों के लिए वो कॉनकेव मिरर का प्रयोग करते हैं, जिससे, जिससे क्या होता है, उनको छोटी चीज़ें बड़ी दिखने लगती है। Question number 19, mirror that makes the image smaller than the object. ऐसा मिरर जो वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है वो कौन सा मिरर होता है? प्लेन मिरर होता है, कॉनकेव मिरर होता है, कॉन्वेक्स या फिर कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर। तो हाँ, हमें पता है कि जो कॉन्वेक्स मिरर होता है, कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स, ये मिरर जो होते हैं वस्तु से छोटा प्रतिबिंब दोनों ही बना सकते हैं। या तो कॉनकेव मिरर में भी एक खास अगर मिरर आप पढ़ेंगे तो मिरर के बारे में जो कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर दोनों ही वस्तु से छोटा मिरर बना सकते हैं। तो यहाँ हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट ऑप्शन होगा। अब virtual reflection of the real object is formed, जो वास्तविक वस्तु है उसका आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो जो रियल, वर्चुअल रिफ्लेक्शन बनता है एक रियल ऑब्जेक्ट का, किसमें बनता है? प्लेन मिरर में, कॉनकेव मिरर में, कॉन्वेक्स मिरर में या फिर सभी में। तो आप जो प्लेन मिरर आपके घरों में जो आप चेहरा देखने के लिए या तैयार होने के लिए जिस मिरर का इस्तेमाल करते हैं वो प्लेन मिरर होता है, और उसमें जो इमेज बनता है आपका वो एक वर्चुअल रिफ्लेक्शन के थ्रू बनता है। रियल ऑब्जेक्ट आप जो खड़े होते हैं होते हैं आप रियल होते हैं और जो आपका इमेज दिख रहा होता है वो वर्चुअल इमेज दिखता है। तो ये होता है कहाँ पर? प्लेन मिरर में। तो ये था हमारा सेट टू। इसके पहले मैंने दो सेट करवाए हैं। आ, सेट वन अगर आपने नहीं देखा तो उसको एक बार जाकर चेक कर लीजिए और देख लीजिए, मैं उसका लिंक भी प्रोवाइड करा दूंगी, तो आप आ, उसे भी देख चेक कर सकते हैं। और ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है और फ्रीक्वेंटली कई बार एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाने की पूरी यहाँ पर पॉसिबिलिटी है। और आई होप आप सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी, आपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया होगा ए डब्ल्यू एस के बच्चे जो एग्ज़ाम देने वाले हैं। और कोई भी डिफ़िकल्टीज अगर आ, इसमें आ रहे हैं आ रही है डाउनलोड करने में तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जल्दी मिलती हूँ आपको पेडागॉजी के लिए भी वीडियो प्रोवाइड कराऊंगी, जिससे कि आपका एक रिवीजन हो जाए कुछ वीडियोस।